Welcome again student, आज बात करने वाले हैं कंप्लीट प्रोसेस के बारे में। जैसे कि तुम्हें पता होगा कि जब हम एडमिशन लेंगे bsc nursing में या फिर पैरामेडिकल में, तो हमें पता नहीं होता कि कंप्लीट प्रोसेसेस क्या होती हैं, हमें किन किन प्रोसेसेस से जाना पड़ता है, मतलब ये प्रोसेस कैसे होंगी, एप्लीकेशन form कैसे निकलेगा, Admit card कैसे निकलेगा, क्या किन किन बातों का ध्यान रखना है, Admit card में कौन सी कौन सी डिटेल्स होंगी, एग्ज़ाम के लिए, counseling के लिए, medical up to classroom contact तक कैसे ये कंप्लीट प्रोसेस होगी, एप्लीकेशन form से स्टार्ट होके, ये सभी बातें इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करें। तो सबसे पहले बात आती है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, मतलब कि एप्लीकेशन form. तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना होता है, पर्सनल डाटा, ठीक है, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा, एप्लीकेशन form निकल गए, उसके बाद तुम्हें तुम फिलअप करोगे, मतलब अपना रजिस्ट्रेशन करोगे, तुम खुद भी कर सकते हो या फिर किसी शॉप पे से जाके भी करा सकते हो। तो तुम्हें क्या करना है, सबमिट करनी है, अपना पर्सनल डाटा सबमिट करना है, मतलब एप्लीकेशन form को फिल करना है। After filling all application form correctly, user ID और पासवर्ड क्या होंगे, क्रिएट होंगे, ठीक है। यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट हो जाएंगे और जो तुम्हें पासवर्ड मिलेगा उसको तुम्हें याद रखना है और किसी के साथ शेयर नहीं करना। कई बार क्या होता है, स्टूडेंट जो पासवर्ड मिलता है उसको फॉरवर्ड कर देते हैं एंड बाद में प्रॉब्लम आती है, तो पासवर्ड जो है वो ध्यान रखना है बिल्कुल, ठीक है, और शेयर नहीं करना है। और जो भी तुम्हारा एप्लीकेशन form होगा उसकी एक कॉपी निकलवा लेना, प्रिंट आउट निकलवा लेना है, तुम्हें अपने साथ रखना है, ठीक है। जो आप इंफॉर्मेशन होंगी एप्लीकेशन form में, अगर तुमने इंफॉर्मेशन थोड़ी सी भी गलत फिल कर दी, लाइक अगर तुमने नेम की स्पेलिंग भी गलत कर दी, फादर्स नेम की, तो भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो जो भी इंफॉर्मेशन याद रखना है तुम फिलअप करो, बिल्कुल करेक्ट हो, रॉन्ग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर इंफॉर्मेशन है वो रॉन्ग होगी तो अलॉटमेंट ऑफ सीट जो होगी वो क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। तो तुम्हें एप्लीकेशन form फिल फिल करने के बाद एक बार फिर से चेक करना है कि सब कुछ करेक्ट है या नहीं है। तो ये बात रही एप्लीके रजिस्ट्रेशन के बारे में। रजिस्ट्रेशन के बाद तुम्हें क्या करना होगा, पेमेंट करनी होगी। पेमेंट होती है पर्टिकुलर रजिस्ट्रेशन के लिए, लाइक जनरल के लिए मैं अदर वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ कि कितनी पेमेंट होगी। जो एप्लीकेशन form की जो फीस होती है उसी को बोलेंगे पेमेंट। तुम पेमेंट कर दोगे, then हमारे यहाँ पे बात आएगी, अभी तुमने एप्लीकेशन form फिल कर दिया, अभी कुछ टाइम के बाद twenty to twenty five days later admit card निकलता है, ठीक है। Almost twenty five days later admit card आएगा, ठीक है। Admit card में तुम्हें Admit card डाउनलोड के लिए लिंक आएगा, ठीक है।
ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आएगा और मैं भी इन्फॉर्म कर दूँगी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो admit card आएगा तो तुम्हें उसमें यूज़र नेम जो क्रिएट हुआ था एंड पासवर्ड दोनों चीज़ क्या करनी होगी, फिल करनी होगी, ठीक है। Then तुम लॉगिन करोगे उसमें एंड admit card को कर लेना है डाउनलोड एंड उसके फिर से एक प्रिंट आउट निकलवा लेना, because admit card की रिक्वायरमेंट होगी तुम्हें एग्ज़ाम के टाइम। Exam में तुम्हें admit card लेके जाना है। ये admit card के बारे में हो गया। Then details क्या क्या होंगी admit card में, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो तुम्हारा नेम होगा admit card में। सेकंड तुम्हारा जो एग्ज़ाम जो सेंटर है उसका एड्रेस, मतलब कि तुम्हें एग्ज़ाम देने कहाँ जाना है वो एड्रेस होगा। डेट क्या होगी एग्ज़ाम की एंड टाइमिंग क्या रहेगा एग्ज़ाम का, वो भी admit card में दिया रहता है। And admit card act as a candidate photograph, ठीक है, फोटोग्राफ की तरह एक्ट करता है। Admit card तुम्हें एग्ज़ाम के टाइम पे मस्ट लेके जाना है। Then about the exam, exam के लिए तुम्हें जो admit card में जो भी एड्रेस था उस एड्रेस पे तुम्हें मतलब रीच करना है। तो you have to reach exam address up to time, ठीक है। टाइम से पहले ही तुम्हें एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम हॉल मतलब वहाँ पे सेंटर पे चले जाना है। Then about the counselling, counselling के लिए भी नोटिस आएगा, हर चीज़ के लिए नोटिस आता है। तो नोटिस होगा counseling के लिए जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड होगा, मैं भी तुम्हें इन्फॉर्म कर दूंगी और ये सारे लिंक्स मैं भी तुम्हें दे दूंगी जैसे ही अपलोड होते रहते रहेंगे। तो counseling जो होगी, counseling के लिए भी पर्टिकुलर नोटिस आएगा कि इतने इतने मार्क्स, जैसे तुम कॉमन Entrance ExamBscNursingparamedical दोगे उनके बेसिस पे ही counseling होगी कि लाइक सेवेंटी फोर मार्क्स से अबव वाले स्टूडेंट्स आ जाओ, तो ऐसी counseling के लिए नोटिस आएगा। First counselling, second counselling, almost लगभग हर बार थ्री काउंसलिंग्स होती हैं, तो तीनों counseling के लिए अलग-अलग से नोटिस आएगा। तो ये counseling का हो गया। Counseling के बाद जो जो स्टूडेंट जिस जिस कॉलेज में यूनिवर्सिटी में सेलेक्ट होंगे उनका मेडिकल होगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट को मेडिकल के लिए जाना पड़ेगा। पर्टिकुलर जो डेट देंगे counseling के two to three days later जो मेडिकल की डेट होती है, तो उसके लिए तुम्हें पर्टिकुलर मेडिकल के लिए जाना पड़ता है। एंड मेडिकल से में क्या क्या चेकअप्स होते हैं वो उसके लिए मैं अलग से बताऊंगी एक वीडियो में। Exam जब नियर बाई होगा या फिर मेडिकल नियर बाई होगा तभी तभी अपलोड करेंगे। तो ये मेडिकल के लिए तुम्हें जाना होगा। जब तुम्हारा मेडिकल सर्टिफिकेट हो जाएगा उस पर पर्टिकुलर साइन हो जाएंगे डॉक्टर्स के, then तुम्हारा मेडिकल प्रिपेयर होने के बाद तुम्हारा मेडिकल और सब कुछ कॉलेज में जमा होता है। Then तुम्हें कॉलेज में रीच करना है, पर्टिकुलर डेट दे दे दी जाती तुम्हें, कुछ मेडिकल के कुछ दिन बाद five to seven days later तुम्हें डेट दी जाती है। उस टाइम पे तुम्हें क्लासरूम में कॉन्टैक्ट मतलब क्लासरूम में पहुंचना, क्लासरूम में मतलब एडमिशन हो जाएगा तुम्हारा वहाँ पे, फर्स्ट ईयर में तुम जाके वहाँ पे अपनी क्लास अटेंड कर सकते हो। तो ये कुछ प्रोसेसेस प्रोसेस है। तो अगर तुम्हें इस प्रोसेस में कुछ भी डाउट हो कहीं भी बीच में तो तुम बता देना। एंड जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो क्रैश कोर्स चल रहा है उसका आज नेक्स्ट क्लास होगी अभी ट्वेल्व ट्वेल्व के बाद, ठीक है, थोड़ी देर में क्लास होगी। सो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को ऑन कर लो और कोई डाउट हो वो भी बता दो। एंड वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि उनको भी पता लग जाए कि कंप्लीट प्रोसेस क्या होती है। एंड इंस्टाग्राम पे तुम फॉलो कर सकते हो। बाय।